हाय गाइस, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, ये वीडियो हमारे सेकंड पार्ट है जो सीरीज है हमारी हेलो एल्केन्स एंड HaloArenes। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किसी भी alkyl halide में isomerism कैसे होता है, कितने कार्बन्स रिक्वायर्ड होते हैं, कैसे isomerism करेंगे, और जो हमारे पास alkyl halide, देखिए एल्काइल में कार्बन होता है और हैलाइड में हेलोजन, तो ये जो C-X बॉन्ड बनती है इसके नेचर के बारे में बात करेंगे, ये कब टूटती है, कितनी स्ट्रॉन्ग होती है, क्या कंडीशन होगी। जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में हमने बात की थी आ, कुछ कॉमन टर्म्स के बारे में, जैसे alkyl halide क्या होते हैं, एराइल हैलाइड क्या होते हैं, विनाइलिक हैलाइड क्या होते हैं, बेंजाइलिक हैलाइड क्या होते हैं। I hope आप उस वीडियो से आए हो अभी। तो अब हम शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को, इस क्लास को शुरू करते हैं और देखते हैं isomerism alkyl halide में कैसे निकालते हैं। तो अगर हम सिंपल सी बात करें कि अगर हम isomerism पढ़ रहे हैं, ठीक है, अगर हम क्या पढ़ रहे हैं, isomerism अगर हम पढ़ रहे हैं, तो जैसे हम चेन आइसोमर बनाते हैं, चेन आइसोमर क्या होते हैं, हम चेन को चेंज करते हैं, आइसोमर सेम रहता है। जैसे alkyl halide में पढ़ रहे हैं हम isomerism, तो alkyl halide में हम दो तरह के isomerism पढ़ेंगे, एक हम पढ़ेंगे चेन isomerism, एक हम पढ़ेंगे पोजीशन isomerism। देखिए चेन isomerism में क्या होता है, तो चेन isomerism में सिर्फ चेन चेंज होगी, कार्बन की चेन को चेंज करना है, हेलोजन सेम पोजीशन पे रहेगा, अगर फर्स्ट पोजीशन पे है तो फर्स्ट पे ही रहेगा। और पोजीशन में क्या होगा, तो हेलोजन की पोजीशन को चेंज करना है, कभी कार्बन नंबर वन पे, कभी टू पे, कभी थ्री पे, कभी फोर पे रख के देखना है। तो सबसे पहले तो हम ये बात करेंगे कि अगर हमें alkyl halide में चेन isomerism करना है तो हमें कितने कार्बन की जरूरत होती है। तो अगर हम सिंपल लें कि C H two bond C H two bond C L, तो हमने दो कार्बन ले रखे हैं, तो क्या चेन isomerism पॉसिबल है? इस सी एच टू को अगर मैं इधर लिखता हूं और इसको इधर लिखता हूं तो भी तो मेरा कंपाउंड वही रहने वाला है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अगर मैं इस तरह लिखता हूं C H three bond C H two bond C H two bond C L, ये तीन कार्बन है, तो इसकी चेन को अगर मैं चेंज करना चाहूं तो चेन चेंज नहीं होगी, क्योंकि अगर चेन को मैं इस तरह लिखता हूं C H two C H two C H two C L, तो भी तो देखो नाम वही रहेगा कंपाउंड का। लेकिन अगर मैं चार कार्बन लेता हूं C H three C H two C H two C H two C L, तो यहाँ पे चार कार्बन है मेरे पास। तो अगर मुझे अब इसका चेन isomerism दिखाना है तो मैं इसे लिख सकता हूं C H three bond C H bond C H three bond C H two bond C L. तो देखो हेलोजन की पोजीशन जो है वो तो सेम ही है, यहाँ पे भी फर्स्ट पोजीशन पे था ये और यहाँ पे भी किस पे है, फर्स्ट पोजीशन पे है, बट इसका क्या हो गया, इसकी जो चेन है उसको हमने चेंज किया, तो ये हो गया इसके चेन आइसोमर्स, ठीक है, ये दो चेन आइसोमर्स हैं। तो यहाँ से हमें एक चीज तो पता चल चुकी है कि minimum four carbon is required for chain isomerism in alkyl halide. अगर alkyl halide में हमने चेन isomerism दिखाना है तो मिनिमम कितने कार्बन की रिक्वायरमेंट होती है, फोर कार्बन की, ठीक है। ऐसे ही अगर हमें पोजीशन isomerism बनाना है, मतलब एल्काइल ग्रुप की पोजीशन चेंज करनी है, तो जैसे हमने ये लिया C H three C H two C H two bond C L, तो पोजीशन isomerism अगर इसका बनाना है तो यहाँ पे क्लोरीन फर्स्ट नंबर पे है, सेकंड पे रख के देखते हैं, ठीक है, क्योंकि इधर रखेंगे तो फिर से फर्स्ट पे आ जाएगा। तो ये आ गया C H three C H C L C H two. देखो इस तरह से क्या हुआ, हमने इसका पोजीशन isomerism बनाया। देखो चेन तो हमारी सेम है, तीन कार्बन की चेन है, चेन तो हमने सेम रखी, चेन को हमने तोड़ा नहीं, लेकिन हमने पोजीशन चेंज कर दी किसकी, हेलोजन की। तो ये कहलाएँगे एक दूसरे के क्या, पोजीशन isomerism. वहाँ पे हमने हेलोजन को सेम पोजीशन पे रखा बट चेन चेंज की, तो ये एक दूसरे के चेन isomerism कहलाएँगे। क्लियर हुआ? लेकिन अगर मैं यहाँ पे दो कार्बन लेता, C H three bond C H two bond C L, तो इसका अगर मुझे पोजीशन isomerism बनाना होता तो मैं बना पाता। इसको अगर मैं क्लोरीन को इधर लिखता तो ये सी एच थ्री कंपाउंड तो सेम ही रहता ना ये, तो उस केस में पोजीशन isomerism पॉसिबल ही नहीं था। तो ध्यान रखना है कि चेन isomerism बनाने के लिए मिनिमम फोर कार्बन की रिक्वायरमेंट होती है और पोजीशन isomerism बनाने के लिए हमें मिनिमम थ्री कार्बन की रिक्वायरमेंट होती है। तो I hope इतना क्लियर हो गया होगा isomerism इन alkyl halide. अब हम बात करते हैं nature of C X bond के बारे में, because हमारा टॉपिक जो है वो alkyl halide topic है। अब alkyl halide क्या होते हैं, जैसे C H three C L है, ठीक है, ये एल्काइल ग्रुप है या हैलाइड ग्रुप है, तो इनमें जो बॉन्ड बनती है वो इस तरह बनेगी सी एच थ्री और ये सी एल। तो बेसिकली जो बॉन्ड बनती है वो किसके बीच में बनती है, कार्बन और हेलोजन के बीच में बनती है। तो ये जो C-X बॉन्ड है, कार्बन हेलोजन बॉन्ड को हम बोलते हैं C-X बॉन्ड। तो इस C-X बॉन्ड का नेचर कैसा होगा, तो दो केस हम इसमें पढ़ने वाले हैं। अब एक चीज तो क्लियर है कि कार्बन और हेलोजन के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस होता है, और हेलोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी कार्बन से, तो यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस आएगा, तो इस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा और इस पे डेल नेगेटिव। तो अब हम इनके नेचर के बारे में पढ़ते हैं कि alkyl halide का नेचर कैसा होगा, कौन ज्यादा रिएक्टिव होगा और कौन कम रिएक्टिव होगा। तो अब हम आते हैं रिएक्टिविटी ऑफ alkyl halide पे। तो यहाँ पे हम दो केस में इसको कवर करेंगे। पहले केस में हम बोलेंगे कि एल्काइल ग्रुप सेम है और हेलोजन अलग अलग है। तो देखो एल्काइल ग्रुप मैंने आर ले रखा है, आर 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 आर। तो अगर ये मिथाइल ग्रुप होगा सी एच थ्री तो हर जगह सी एच थ्री होगा, अगर इथाइल होगा सी टू एच फाइव तो हर जगह सी टू एच फाइव, लेकिन हेलोजन क्या है, हर जगह क्या है, डिफरेंट है। तो अब हम देखते हैं कि जब एल्काइल ग्रुप सेम है और हेलोजन अलग अलग है तो उस केस में रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होगा। तो देखिए अगर हम बात करें आर आई की, तो आर आयोडीन का साइज क्या होता है, बड़ा होता है, ब्रोमाइन का छोटा, क्लोरीन का और छोटा, फ्लोरीन का सबसे छोटा। तो आयोडीन का साइज बड़ा है तो आर आई बॉन्ड जो है वो सबसे बड़ी होगी, तो bond distance between R I bond is maximum. अगर बॉन्ड बड़ी होगी तो बॉन्ड को क्या होगी, वीक होगी, क्योंकि छोटी बॉन्ड क्या होती है, स्ट्रॉन्ग, और बड़ी बॉन्ड क्या होती है, वीक। तो नेचर ऑफ बॉन्ड क्या होगा, वीक। तो जो आर आई की बॉन्ड है इसको तोड़ने के लिए एनर्जी क्या चाहिए होगी, कम एनर्जी चाहिए होगी। तो कम energy, less amount of energy is required for breaking the R I bond. और अगर इसको तोड़ने के लिए कम एनर्जी चाहिए वो तो इजिली अवेलेबल हो जाएगी। तो अगर एनर्जी इजिली अवेलेबल हो जाएगी तो ये इजिली आयंस में भी तो ब्रेक हो जाएगा, तो आर आई जो है वो इजिली आयन में ब्रेक हो जाएगा। तो इजिली आयन में ब्रेक होगा तो ये ज्यादा रिएक्टिव होगा। तो अगर हम रिएक्टिवनेस की बात करें alkyl halide की, तो अगर एल्काइल ग्रुप सेम है तो हेलोजन अलग है, तो आयोडीन वाला हेलोजन जिस एल्काइल ग्रुप में होगा वो क्या होगा, वो ज्यादा रिएक्टिव होगा, क्योंकि वो इजिली ब्रेक हो जाएगा। और इजिली ब्रेक क्यों होगा, क्योंकि उसको उसकी बॉन्ड को तोड़ने के लिए कम एनर्जी की रिक्वायरमेंट है। क्यों है कम एनर्जी की रिक्वायरमेंट, क्योंकि उसकी बॉन्ड क्या है, वीक है। और क्यों है बॉन्ड वीक, क्योंकि दोनों के बीच के न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस क्या है, ज्यादा है। तो बॉन्ड का, बॉन्ड की लेंथ है ज्यादा, तो बॉन्ड क्या हो जाएगी, वीक।
तो I hope इतना क्लियर हो गया होगा। सेकंड केस में हम पढ़ते हैं कि मान लीजिए एल्काइल ग्रुप अलग अलग हैं और हेलोजन सेम है, तो हमने हर किसी में सेम हेलोजन ले लिया, क्लोरीन क्लोरीन क्लोरीन, लेकिन एल्काइल ग्रुप अलग अलग ले लिए। यहाँ पे हमने तीन एल्काइल ग्रुप लिए, यहाँ पे हमने दो एल्काइल ग्रुप लिए और यहाँ पे हमने एक एल्काइल ग्रुप लिया, समझ रहे हो। तो अब क्या होगा, तो देखिए यहाँ पे जैसे हमने क्लास इलेवंथ में इंडक्टिव इफेक्ट में पढ़ा था कि जो सी एच थ्री ग्रुप होता है वो प्लस आई ग्रुप होता है। कौन सा ग्रुप होता है? प्लस आई ग्रुप होता है। और प्लस आई ग्रुप जो होता है वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होता है। कौन सा ग्रुप होगा? Electron donating. तो यहाँ पे ज्यादा प्लस आई ग्रुप है, ठीक है, तो इसमें मोर प्लस आई ग्रुप है, ज्यादा प्लस आई ग्रुप है, तो ये ज्यादा डोनेटिंग ग्रुप है। तो यहाँ पे क्या होगा, जो ये सेंट्रल एटम है कार्बन, इस पे ज्यादा इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। क्यों आएंगे इस पे ज्यादा इलेक्ट्रॉन? Because इसके आसपास ज्यादा सी एच थ्री है, तो ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा कार्बन को। तो कार्बन के पास ज्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे तो कार्बन और हेलोजन के बीच में रिपल्शन क्या होगा? ज्यादा होगा। और रिपल्शन अगर ज्यादा होगा तो ये जो बॉन्ड है इसका नेचर जो हो जाएगा वो वीक हो जाएगा। और बॉन्ड का नेचर अगर वीक होगा तो बॉन्ड इजिली ब्रेक हो जाएगी, और बॉन्ड इजिली ब्रेक होगी तो रिएक्टिवनेस क्या होगी? ज्यादा होगी। तो ध्यान रखना है कि जिसमें जितने ज्यादा प्लस आई ग्रुप होंगे उसका नेचर क्या होगा, उतना ही वीक होगा, क्योंकि प्लस आई ग्रुप क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होते हैं, इलेक्ट्रॉन रिपल्सिव ग्रुप होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन कार्बन को दे देंगे, कार्बन पे ज्यादा इलेक्ट्रॉन होने की वजह से क्या होगा, रिपल्शन बढ़ेगा, और रिपल्शन बढ़ने की वजह से क्या होगा, जो ये बॉन्ड हो जाएगी कार्बन और क्लोरीन की, ये क्या हो जाएगी, वीक हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्शन होगा तो रिपल्शन होने की वजह से क्लोरीन को भी ये रिपेल करेंगे, तो नेचर ऑफ बॉन्ड क्या हो जाएगा, वीक होता जाएगा, और नेचर ऑफ बॉन्ड वीक होगा तो रिएक्टिवनेस क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि इजीली ब्रेक होंगे वो आयंस में। तो ध्यान रखना है कि अगर एल्काइल ग्रुप सेम है तो क्या होगा, और अगर एल्काइल ग्रुप डिफरेंट है तो क्या होगा। तो I hope इतना समझ में आ गया होगा कि पोजीशन और चेन isomerism के लिए मिनिमम कार्बन कितने रिक्वायर्ड होते हैं, कैसे हम करते हैं पोजीशन और चेन isomerism, और साथ ही साथ जो सी एक्स बॉन्ड का नेचर होता है वो कैसे होता है, because ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है nature of C X bond को समझना, because हमने इस चैप्टर में जो है हेलो एल्केन्स और HaloArenes में हमने सी एक्स बॉन्ड के बारे में ही पढ़ना है, तो इसलिए इसके बारे में हमने एक अलग से हेडिंग लेके इसको क्लियर कर लिया कि कब किस केस में कौन ज्यादा रिएक्टिव होगा, कैसे पता करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि alkyl halide की हम प्रिपरेशन कैसे करते हैं, ठीक है, किस तरह से alkyl halide बनाए जाते हैं अलग अलग तरीके से, सारे केमिकल मेथड्स हम यहाँ पे पढ़ेंगे। उसके बाद इसकी केमिकल रिएक्शंस के भी बारे में बात करेंगे, जिसमें हम एस एन वन और एस एन टू को भी डिस्कस करेंगे। तो I hope आपको इतना पोर्शन समझ में आ गया होगा। अगर इतना पोर्शन अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दें, वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड सर्कल में, और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में फैला दो।